हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस गवर्नमेंट जॉब के सफ़र में, जो लोग इसकी तैयारी में लगे हुए हैं और लगने जा रहे हैं। Friends, this is the six chapter in the six text book, the major landforms of the earth. This is the new course which is presented by me, that is class 6 NCERT Geography. Now let's begin. Major landforms of the earth. Now first topic we have to understand is topography. Topography क्या होता है? All natural physical surface features and landforms of an area of land. All natural, जो भी natural features, physical features होते हैं और landforms of an area of land, किसी एरिया के लैंड में जो भी फिजिकल फीचर्स होते हैं सरफेस के, वो अपन टोपोग्राफी बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? टोपोग्राफी। डेफिनेशन से समझ में आता होगा ना। All natural physical surface features and landforms of an area of land. Okay friends, now geomorphology, ये क्या है? Science of formation and origin of landforms. किसी भी लैंडफॉर्म्स के फॉर्मेशन का और ओरिजिन का जो साइंस है, मतलब स्टडी है, उसको बोलते हैं जियोमॉर्फोलॉजी। ये किस वर्ड से बना है? Geo means earth, morph means formation and logos means study. तो क्या है? Science of formation and origin of landforms है ना, उसे बोलते हैं geomorphology. Two main geomorphic process responsible for the formation of lands कौन कौन सी हैं? First one is internal causes और एक्सटर्नल कॉजेज। फॉर्मेशन के दो प्रकार होते हैं, मतलब दो तरह से फॉर्मेशन होता है लैंडफॉर्म्स का। फर्स्ट वन is internal causes होते हैं और एक्सटर्नल होते हैं। इंटरनल जो अर्थ के अंदर होते हैं, ओके, और एक्सटर्नल जो बाहर होते हैं। Internal caused by earth's internal heat and pressure, caused upliftment, upliftment मतलब ऊपर, एंड सब्सिडेंस मतलब नीचे, ठीक है। कोज्ड क्या है? अपलिफ्टमेंट होता है और सब्सिडेंस होता है ऑफ अर्थ सरफेस। ये सरफेस है ना अर्थ की, अपलिफ्ट होगी या फिर सब्सिडेंस होगी। ओके फ्रेंड्स, और क्या है एग्जाम्पल ऑफ इंटरनल प्रोसेस क्या है? अर्थक्वेक, वॉल्केनिक एक्टिविटी, यही तो होते हैं इंटरनल। ये बाहर तो दिखते नहीं है, ऐसे अर्थक्वेक है, कॉलिजन प्लेट्स के आता है, ये वॉल्केनिक से लावा फॉर्मेशन होता है, तो क्या इंटरनल प्रोसेस है। एग्जाम्पल ऑफ लैंडफॉर्म्स, इनसे कौन से लैंडफॉर्म्स बनते हैं, उसका एग्जाम्पल क्या है? Mountain ranges, plateau, plains, oceanic ridges etcetera. Okay friends, now external.
ये क्या है? External process takes place due to various agents of natural like temperature difference, flowing water, glaciers, wind. इन सबसे क्या होता है? एक्सटर्नल प्रोसेस है ये, ठीक है। क्या क्या? टेम्परेचर डिफरेंस होता है, फ्लोविंग वाटर, वाटर के फ्लो से प्लेन्स क्रिएट होते हैं ना, इरोजन होता है, इरोडेड होता है, glaciers, wind etcetera. Now continuous bearing down and rebuilding of the land surface. Bearing down क्या होता है? ऐसे स्प्लिट होना, ब्रोकन होना, है ना, बियरिंग डाउन होता है और उससे क्या होता है? Rebuilding of land surface. इन सबसे एक्सटर्नल प्रोसेस क्या होता है? बियरिंग डाउन होता है या फिर तो रीबिल्डिंग ऑफ लैंड फॉर्मेशन होता है, या फिर तो रीबिल्ड होता है, बनता है, या फिर टूटता है। ओके, स्प्लिट ऑफ हिमालय जैसे, मतलब स्प्लिट ऑफ माउंटेन्स वगैरह होती है। वेदरिंग, वेदरिंग क्या होता है? Bearing down of surface features and rocks by the exposure to atmospheric forces such as weather and climate. Atmospheric forces कौन कौन से हैं? वेदर है, क्लाइमेट है। इनसे क्या होता है? बियरिंग डाउन, स्प्लिट, टूटना एक तरह से, है ना, ब्रोकन होना ऑफ सरफेस फीचर्स, ठीक है, and rocks by the exposure to atmospheric forces such as weather and climate, इसके थ्रू। उसका पहले वेदरिंग हो गया, है ना, टूट गया कोई चीज़, ब्रोकन हो गया, वेदर हो गई, उसका क्या होता है? इरोजन होता है, है ना। इरोजन क्या होता है? Process of removal and transportation of weathered rock material. जो रॉक मटेरियल टूटा है, स्प्लिट हुआ है या ब्रोकन हुआ है ना, बियरिंग, बियरिंग डाउन हुआ है, उसको इरोडेड करता है, रिमूव करता है, है ना। Process of removal and transportation of weathered rock material by wind, wind के थ्रू, वाटर के थ्रू एंड ग्लेशियर्स के थ्रू। ये एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करता है, इरोज करता है, इरोडेड। तो क्या होता है? डिपोजिशन। इरोजन हो गया, रिमूवल हो गया, अब क्या होता है? डिपोजिशन होगा। एक ही जगह डिपोजिशन होगा, कैसे होगा? Deposition these materials at other places, different places पे डिपोजिशन होगा। किसके थ्रू? वाटर के थ्रू, ट्रांसपोर्टेशन ना, during and after transportation. Some examples of landforms formed by external process are plains and plateaus. ये बनते हैं ना किसके थ्रू? कहीं पे ऐसे माउंटेन्स वगैरह वेदरिंग बियरिंग डाउन हुई, उसका एरोड हुआ, फिर डिपोजिशन हुआ, तो कहीं कलेक्शन हो जाता है, उनसे क्या होता है? प्लेन्स बनते हैं, प्लेट्यूज बनते हैं। ओके फ्रेंड्स, now अपन माउंटेन्स के बारे में पढ़ते हैं। माउंटेन्स क्या होता है? Natural elevation of the earth surface. जो अर्थ सरफेस है उसका नेचुरल एलिवेट होना, है ना, उसे बोलते हैं माउंटेन। ओके, ब्रॉड बेस, इनका बेस ब्रॉड होता है बहुत, ठीक है। स्मॉल समिट ऑफ पीक होती है ना, ये स्मॉल होती है, comparatively higher than the surrounding area. आसपास के एरिया के सराउंडिंग एरिया की कंपेरेटिवली हायर होती है, हायर होती है ना, ये आसपास का एरिया है, है ना, तो ये हायर होते हैं आसपास के एरिया के कंपेयर में। ओके, रेंज कौन कौन सी है? रेंज को बोलते हैं चेन ऑफ माउंटेन्स, माउंटेन्स की चेन उसको बोलते हैं रेंज। ओके, एशिया में द हिमालय है, यूरोप में द अल्प्स है, साउथ अफ्रीका में एंडीज है। ठीक है, माउंटेन बिल्डिंग प्रोसेस, माउंटेन की जो बिल्डिंग की प्रोसेस होती है उसको बोलते हैं orogeny. Very important friends, please keep remember orogeny. Now mountains कितने प्रकार के होते हैं? थ्री टाइप के, fold, block mountain, okay friends, and third one is volcanic mountain. जो वॉल्केनो होता है ना उसके थ्रू बनते हैं वो माउंटेन्स। ना अपन पहले से स्टार्ट करते हैं, fold mountain formed by the folding of earth crust, folding of earth crust such like, okay, fold formed by folding of earth crust. Plates collision, ऐसे ये एक प्लेट है, ये दो प्लेट हैं, अब कॉलिजन हुआ तो ये इन दोनों एक के ऊपर एक आ गया, तो ये क्या हुआ, इधर तो ऐसा हो गया एंटीक्लाइन शेप आ गया, और इधर वाली तो जो सिंक्लाइन शेप में आ गई। ये देखो ये एंटीक्लाइन हो गई, ये सिंक्लाइन हो गई। क्यों हुआ? प्लेट्स के कॉलिजन से। तो क्या हुआ, upliftment of rock strata by forces acting. Okay, जो फोर्सेस एक्ट होते हैं उसके द्वारा अपलिफ्टमेंट होना, based on time of occurrence, young fold and old fold. Time of occurrence के हिसाब से दो फोल्ड माउंटेन्स होते हैं, यंग होते हैं वो वेरी यंग होते हैं, and fold, old fold mountains. Okay, young fold में कौन कौन से आते हैं अपने? Himalaya, Alps, Andes, Rocky. Okay, old fold में Urals mountains, Appalachians, Aravallis. Okay friends, now आपने बताया मैंने अभी एंटीक्लाइन कौन से होते हैं, ए शेप में वो ऊपर जाते हैं, अपलिफ्ट होते हैं। जो सिंक होते हैं नीचे होते हैं, बॉर्न डाउन होते हैं, वो कौन से होते हैं, syncline. Okay friends, U shaped होता है इनका, और ए शेप वाले को एंटीक्लाइन बोलते हैं। नाउ ब्लॉक माउंटेन, पहला हो गया फोल्ड माउंटेन, जो फोल्ड हो जाती है कॉलिजन, है ना। सेकंड है ब्लॉक माउंटेन। ये क्या होता है, created when large land masses are broken up. Broken up हो जाते हैं ना, टूट जाते हैं लार्ज लैंड मासेस, तो क्या होता है, कोई हिस्सा नीचे हो जाता है, कोई ऊपर हो जाता है, तो ये माउंटेन्स बन जाते हैं, ब्लॉक बन जाते हैं एक साइड से। ओके, ब्लॉक बन जाते हैं ऐसे, उनको बोलते हैं block mountains, created when large land mass are broken up by the process of upliftment and subsidence. Upliftment and subsidence, क्या अपलिफ्टमेंट and subsidence. Okay, some parts rise above the surface, uplift होते हैं, उनको क्या बोलते हैं? Horst. And some parts sink below the surface, उनको क्या बोलते हैं? Grabens. Okay friends, example Rhine valley Europe में। Okay, now third one is volcanic mountain, जो वॉल्केनो से बनती हैं। ओके, लावा होता है ना, लावा से माउंटेन्स क्रिएट होती हैं, उनको बोलते हैं volcanic mountain. Volcanic mountain due to volcanic activity, accumulation and solidification of the lava on the surface, उससे क्या बनती है? Volcanic mountains. Lava forms layer upon layer. Lava क्या करता है? लेयर बनाता है, लेयर के ऊपर लेयर के ऊपर लेयर। ओके, तो क्या होता है? एक माउंटेन बन जाती है, forms mountains. Example Mount Kilimanjaro Africa में, फुजियामा जापान में, माउंट इट्रा इटली में। स्टोर हाउसेज ऑफ वाटर। अब क्या होता है? माउंटेन्स क्या होते हैं? Store houses of water. Water को स्टोर हाउस भी बोलते हैं वाटर का। क्यों बोलते हैं? ड्यू टू ग्लेशियर्स। उन पर ग्लेशियर होते हैं ना, ऐसे हिमालय पे है, permanently frozen rivers of ice. Glaciers क्या करते हैं? Permanently frozen rivers of ice. Ice का वो रिवर्स का फ्रोजन फॉर्म है ना, फ्रोजन कर देते हैं, ठीक है, आइस में। तो क्या होता है? रिवर्स ओरिजिनेट फ्रॉम डैम। तो क्या होता है? ग्लेशियर्स पिघलते जाते हैं तो रिवर्स बनती जाती है, रिवर्स फॉर्म होती जाती है, और वाटर रिवर्स के थ्रू फ्लो होता है। ओके, मिनरल सोर्स भी है ये, rich variety of flora and fauna, ideal sites for construction of dams, reservoirs for irrigation. Okay friends, now water from the mountains also helps in generating hydroelectricity, very important. जो माउंटेन्स के वाटर रहता है वो क्या हेल्प करता है अपनी जनरेटिंग हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी में, प्रोजेक्ट बनते हैं ना। Now forest product, fuel, fodder etcetera, very mines होती हैं। India Himalayas barrier against dry and cold polar winds. India में हिमालय है ना, वो क्या है? बैरियर टाइप का एक प्रोटेक्शन करता है अपने इंडिया को। कहाँ से? Against day dry and cold polar winds. जो पोलर वाइंड्स आती हैं उनसे प्रोटेक्ट करता है। ओके, जिससे अपना एटमॉस्फेयर है वो सेफ रहता है और पोलर वाइंड्स नहीं आ पाती हैं या फिर कम लेवल में आती हैं। टूरिस्ट साइट्स भी है, सीनिक ब्यूटी भी है। Plateau, एलिवेटेड फ्लैट लैंड्स हैं। प्लेट्यू क्या होता है? आसपास के एरिया से थोड़ा सा अपलिफ्ट फ्लैट लैंड। एक तरह से अपन टेबल बोलते हैं ना, टेबल, टेबल अपने घरों में होती है। तो टेबल क्या होता है? जो फ्लैट लैंड है उससे थोड़ी ऊँची होती है ना, तो बस यही है, है तो फ्लैट ही ना, टेबल भी फ्लैट ही होती है। तो बस यही प्लेट्यू क्या होता है? Elevated flat land. Okay, standing above the surrounding areas, table land. Okay friends, height varies, height होती है पर प्लेन ही रहता है, इसलिए प्लेट्यू है, ठीक है, फ्लैट होता है। Build by the same forces as that of mountains, वही एक्सटर्नल या फिर इंटरनल, यही दो कोजेस से प्लेट्यू भी बनते हैं। मे बी यंग और ओल्ड, ये भी दो प्रकार के होते हैं, यंग भी होंगे या फिर ओल्ड होंगे। डेक्कन प्लेट्यू है इंडिया में, one of the oldest plateau. Okay, highest plateau in the world कौन सा है? टिबेटन प्लेट्यू, टिबेट प्लेट्यू। अब इनके यूजेज, यूज क्या क्या है? Rich in mineral deposits, mineral deposits में रिच होते हैं। माइनिंग एरिया है located, example African plateau. African plateau क्यों फेमस है? गोल्ड एंड डायमंड माइंस हैं वहाँ पे। छोटा नागपुर प्लेट्यू आपने सुना होगा, आयरन, गोल्ड, मैग्नीज इंडिया में, इसके लिए फेमस है ये। Scenic beauty and tourist spot भी है। ओके, वाटरफॉल्स हैं, river fall from great heights, plateau से रिवर फॉल होती है ना तो वाटरफॉल होता है, तो क्या होता है? River fall from great heights. Example Hundru falls Chota Nagpur plateau में है, on the river Subarnarekha. Lava plateau rich in black soil में फेमस होते हैं। लावा प्लेट्यू पे क्या है? रिच इन ब्लैक सॉइल होती है जो फर्टाइल होती है और good for cotton crop cultivation के लिए। Now plains, plains क्या होते हैं? Large stretches of flat land, large stretch of flat land, not fold type, flat एकदम। Okay friends, generally not more than 200 metre above sea level. Sea level से 200 मीटर तक ही जनरली मोर, मोर देन 200 मीटर, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा 200 मीटर ही होंगे सी लेवल से, ज़्यादा ऊँचे नहीं होते ये, हाइट पे नहीं होते, अपलिफ्ट नहीं होते। Low lands formed by rivers and tributaries, इनसे भी बनते हैं। हाउ, कैसे बनते हैं? अब ये देखो, ये माउंटेन्स हैं। ओके, तो क्या हुआ? रिवर फ्लो हुई यहाँ से, इरोड किया इन्होंने मटेरियल। अब मटेरियल क्या, कैरी फॉरवर्ड दी इरोडेड मटेरियल लेके गई दूसरी जगह, तो क्या हुआ? Deposition of load stones, Deposition of load, load कौन कौन सा? स्टोन्स, सैंड, सिल्ट, इन तीनों को मिक्स करके एलुवियम बोलते हैं। तो क्या लेके गए, लेके गए इन दी वैलीज, वैलीज में लेके गए तो वहाँ क्या प्लेन्स फॉर्मेट हुआ, इन सबसे एलुवियम प्लेन्स फॉर्मेट हुआ। Plains are format, that is called alluvial plains. Okay friends, example है सबसे अच्छा Indo Gangetic alluvial plains of India. Okay, another way internal process से भी होता है। Upliftment example plains like great plains of USA, वो इंटरनल प्रोसेस से फॉर्म्ड हुआ है। Okay, upliftment of a part of land under the sea. Okay, uses क्या है इनके? फर्टाइल सॉइल्स हैं, एग्रीकल्चर के लिए बेनिफिशियल हैं, इजी ट्रांसपोर्टेशन है। क्यों? ज़्यादा अपलिफ्ट नहीं है ना, तो इजी ट्रांसपोर्ट है, रोड्स व्हीकल भी चल सकते हैं, थिकली पॉपुलेटेड भी होता है, वाटर एक्सेस होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर इजी कंस्ट्रक्शन है, क्लाइमेट भी मॉडरेट होता है। ओके फ्रेंड्स, नाउ ये एग्जांपल है VOLCANIC MOUNTAINS। क्या है? वॉल्केनो होता है, इससे क्या है माउंटेन्स फोल्ड होती हैं। ओके, तो एग्जाम्पल क्या क्या हो गया? VOLCANIC MOUNTAIN। ये हुंड्रू फॉल्स का डायग्राम है। ओके, इमेज है जो छोटा नागपुर प्लेट्यू पे पाई जाती है on the river Subarnarekha. Okay friends, ये इंडो गैंगेटिक प्लेन है, जो प्लेन फॉर्म्स होता है ना, उसका ये बेस्ट एग्जाम्पल है। रिवर्स से थ्रू बनता है ना, गंगा के रिवर, उसके थ्रू, तो ये इंडो गैंगेटिक प्लेन है। ओके फ्रेंड्स, नाउ ये एग्जाम्पल है डेक्कन प्लेट्यू का। डेक्कन प्लेट्यू अपने इंडिया का सबसे ओल्डेस्ट प्लेट्यू भी बोलते हैं इसको, one of the oldest plateau in the world. Okay friends, now ये एग्जाम्पल है ब्लॉक माउंटेन का, बताया ना, जो अपलिफ्ट होता है उसको बोलते हैं हॉर्स। ओके, और जो ये हॉर्स हो गया, और जो सीनिक होता है या फिर नीचे जाता है उसको बोलते हैं ग्रेवन, नॉर्मल फोल्ड है ये। Okay friends, now I hope आपको चैप्टर पसंद आया हो। अगर आपको चैप्टर पसंद आया है तो please like, share and subscribe the channel. Friends, share जरूर करें, इससे और भी लोगों की हेल्प हो सके। Thank you very much, bye bye.